झारखंड की ब्यूरोक्रेसी पर एक बार फिर काला दाग लगा है। कुछ समय पहले सीनियर आईएएस पूजा सिंघल ईडी के हत्थे चढ़ी थी और इस बार झारखंड भाजपा के वरिष्ठ नेता बाबूलाल मरांडी की वजह से मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव और इस राज्य के प्रधान गृह सचिव सुर्खियों में हैं, उन्हें अपने पद से हाथ धोना पड़ा है। फिलहाल पार्टी फिलहाल सरकार ने उन्हें अलग जिम्मेदारी दे दी है और इसकी वजह बाबूलाल मरांडी बने हैं। उनका एक वीडियो बना है। इस वक्त हमारे साथ बाबूलाल मरांडी जी हैं, इनसे बात करते हैं कि सर, पूर्व राज्यपाल थे, कहते थे कि बम फूटेगा बम फूटेगा, आपने एक बम फोड़ दिया और ये ऐसा वीडियो है जिसकी पूरी चर्चा हो रही है। तो अब आगे बाबूलाल मरांडी क्या करने वाले हैं? क्योंकि आप मांग कर रहे थे कि उनको हटाया जाए, लेकिन दूसरे पद पर तो हैं, अभी भी निलंबन नहीं हुआ।
नहीं नहीं नहीं, हटाया जाए ही हम नहीं मांग कर रहे थे। हम तो इतना तक कहे थे कि उनके ऊपर एफआईआर होनी चाहिए और उनकी गिरफ्तारी होनी चाहिए। तो जब एफआईआर होगी, गिरफ्तारी होगी तो हटना तो स्वाभाविक होता है ही तो। लेकिन उन्होंने एक प्रकार से मुख्यमंत्री ने बचाने की उन्होंने भरसक कोशिश की है।
मुख्य सचिव से आप बात करेंगे, आपने ट्वीट किया है कि मुख्य सचिव को इस पे कुछ संज्ञान लेना चाहिए सीरियसली।
नहीं, मैंने कल भी बोला था प्रेस कॉन्फ्रेंस में, मैंने कहा था कि मुख्य सचिव जो कि प्रशासनिक पदाधिकारियों के हेड्स होते हैं और पदाधिकारी अगर इस प्रकार के काम कर रहे हैं, गलत कर रहे हैं, गोपनीयता को भंग कर रहे हैं, तो उनकी जिम्मेवारी बनती है, उनकी जवाबदेही बनती है कि भाई उनके उनके ऊपर कार्रवाई करें। तो हमने कहा धृतराष्ट्र मत बनिए, आप कार्रवाई करें।
बाबूलाल जी, जो जानकारी मिल रही है कि आप राजभवन जाने वाले हैं, क्या इसी मैटर को लेकर राजभवन जा रहे हैं?
नहीं, हम नहीं, पार्टी का एक प्रतिनिधिमंडल आज मिलेगी तो आप सब लोगों को बता दी जाएगी। विषय यही है।
मतलब उनको हटाया जाए, एफआईआर हो?
नहीं, उनको हटाए जाए ही नहीं, उनके ऊपर एफआईआर हो, उनकी गिरफ्तारी हो और कार्रवाई हो और पूरे मामले की जांच हो, सीबीआई से हो। क्योंकि मामला ऐसा है कि अगर कोई अफसर हो तो गृह विभाग के सचिव भी है, मुख्य सचिव है, और इस प्रकार से अगर काम कर रहे हैं, आप सोच सकते हो तो अपराध कैसे रोकेगी झारखंड। अच्छा, कारा के भी वो सचिव है विभाग के, और झारखंड की जेलों में उग्रवादी, आतंकवादी, बड़े-बड़े जो गुंडे बदमाश सब जेल में बंद है, तो क्या होगा, कैसे चल रहा होगा? तब तो मुश्किल है ना ऐसी प्रकार की, तब तो किसी का कोई जीवन भी कहीं सुरक्षित नहीं रह सकता है। जैसे हमने कहा कि पूरे मामले को इसकी जांच होनी चाहिए सीबीआई से। इसी सारे मुद्दों को लेकर के आज पार्टी का एक प्रतिनिधिमंडल महामहिम से मिलेगी।
आप सर कह रहे हैं कि मुख्यमंत्री ने बचाने की कोशिश की है, आप कैसे कह रहे हैं कि मुख्यमंत्री इनको बचाने की?
नहीं बचा उनके ऊपर, उनको तो एफआईआर करनी चाहिए था मुख्यमंत्री को।
जब उनके ऊपर एफआईआर नहीं किया, खाली उनको हटाया और कोई दूसरे पदों पर सचिव के रूप में उन्होंने पदस्थापित किया, ये कैसे सजा हुई? ये तो कोई सजा ही नहीं है। अरे एक जगह से आपने उसको हटा करके दूसरे जगह में आपने उनको प्रिंसिपल सेक्रेटरी बना दिया, तो कोई सजा तो नहीं है वो, तो बचाने का ही हुआ ना कि चलो अपने ऊपर वहाँ आरोप लगा कि मुख्य मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव थे, कारा थे, गृह सचिव थे, क्योंकि ये सारे विभाग मुख्यमंत्री के पास हैं, और उस जगह से उन्होंने हटा करके पंचायती राज में कर दिया, तो बचाने का ही हुआ ना एक प्रकार से कोशिश।
गवर्नर हाउस, सर आप गवर्नर साहब के पास इस मामले को लेके जाएंगे, ठीक है, संवैधानिक रूप से वो कस्टोडियन हैं, लेकिन उसमें उनकी कोई ऐसी तो आ, ये एक होता है कि डायरेक्शन नहीं बनता है कि वो डायरेक्शन दे सरकार को कि अब इन पर एफआईआर कीजिए, ऐसा कुछ आप उम्मीद करते हैं कि कुछ होगा?
नहीं, डायरेक्शन तो वो दे ही सकती है सरकार, वो माने नहीं माने वो सरकार का ऊपर होता है। गवर्नर ऐसा नहीं है कि वो बैठे हुए हैं चुपचाप, अगर उनके संज्ञान में आएगा ये गलत हो रहा है तो सरकार को डायरेक्ट कर ही सकते हैं कि भाई ये गलत हो रहा है, इसको आप ठीक करिए। ऐसा।
सर, ब्यूरोक्रेसी लगातार सवालों के घेरे में, क्या बाबूलाल जी आने वाले समय में कुछ और वीडियो सामने लाने वाले हैं, जैसा चर्चा हो रही है कि अभी तो एक शुरुआत है, अभी बहुत सारी चीज़ें हैं?
अब आगे क्या आएगी आगे के बारे में तो अभी नहीं बता सकते हैं, लेकिन मैं इतना ज़रूर कह सकता हूँ जिस ढंग से यहाँ सरकार काम करे, हम तो शुरू से कर रहे हैं, जैसे ही सरकार बनी कुछ दिनों से आपने देखा होगा, हमने शुरुआत में से ही कहा है कि भाई ये सरकार बिचौलिया लोग चला रहे हैं, दलाल लोग चला रहे हैं, अपराधियों से घिरे हुए हैं। ये सारे शब्द आज का मेरा नहीं है, हमने शुरू से ही हम जान रहे हैं कि ये सरकार गड़बड़ कर रही है यहाँ पर और कैसे चल रही है, इन सारी बातों को मैंने बार बार कहा है गाँव के बीच।
सर एक लास्ट क्वेश्चन, आप लोगों ने ही पिछले साल ऑफिस ऑफ प्रॉफिट का मामला उठाया था, आप डेलीगेशन में भी थे, चुनाव आयोग से मंतव्य भी आ गया, रमेश बैस साहब महाराष्ट्र चले गए, अब नए गवर्नर आए हैं, क्या आप लोग गवर्नर साहब से कहेंगे कि उस लिफाफा को खोला जाए?
देखिए, वो तो हम जानते नहीं क्या लिफाफा है नहीं है, हम लोगों ने तो जो शुरू से मांग की थी और आप तो सरकार उसी से घिरती जा रही है। चलिए, अब तो जिस ढंग से अगर ये अपराधियों को बचाएंगे तो फिर मैंने तो कहा ही है कि भाई आप रास्ता ही लगता है इनका भी हटवार की तरफ जाते हुए दिख रहा है। अब मुख्यमंत्री के ऊपर निर्भर करता है वो अपराधियों को बचाने की कोशिश करते हैं कि अपराधियों के साथ खुद हटवार जाना चाहते हैं।
Thank you sir.
झारखंड भाजपा के एक कद्दावर नेता मुख्यमंत्री की तरफ इनका डायरेक्ट इशारा है कि अब उनको तय करना है कि वो किस रास्ते जाना चाह रहे हैं। जहां तक राजीव अरुण एक्का की बात है तो इनका मानना है कि सिर्फ उनको इस जगह से हटाने का मतलब है उनको बचाना, उनके खिलाफ तुरंत एफआईआर होनी चाहिए, उनकी गिरफ्तारी होनी चाहिए। और अब ये बात राजभवन पहुंचने वाला है, उसके बाद देखते हैं कि आगे क्या होता है। राजेश कुमार सिंह, ETV Bharat, रांची।